कुरोना के नए वेरियंट ने एक बार फिर लोगों के धड़कन बढ़ा कर रख दी है राजस्थान सरकार ने कोविट मैनेजमेंट के लिए टीम का गठन भी कर दिया है टूरिस सीजन में संक्रमन बढ़ सकता है इस ते लोगों से कोविट एप्रोप्रियेट बेहेवियर की पालना करने की भी सलहा दी गई है प्रदेश में कोरोना की एंट्री के बाद सीयम भजन लाल शर्मा एक्शन मोड में है चिकित्सा इवं स्वास्ति विभाग ने प्रदेश में कोविट प्रबंधन के लिए स्टेट कोविट मैनेजमेंट टीम कठिद कर दी है चिकित्सा शिक्षा विभाग के आयुक्त शुप्रसाद नकाते को कमेटी का नोडल अधिकारी नियुक्त किया गया है ये कमेटी कोविट नाइंटीन की रोक्थाम और नियंतरन के लिए राज्य में आवशक गतिविधियों की जिम्मदारी संभालेगी इधर प्रदेश के सबसे बड़े SMS हॉस्पिटल के डॉक्टर्स ने भी जिम्मदारी संभाल ली है हमने पिछले सब्ता ही एक मॉग डिल करी थी किसी इसको देखते वे नियुमोनिया के कैसी इसको देखते वे हमारे यह दोवाईयों की जैसे एंटी बाइटीग्स ने एंटी अलर्जिक ड्रग्स हैं कप सिरफस हैं सारी चीजिए एंटी वाइरल ड्रग्स हैं वो कोरोना से बच्चने के लिए सावधानी ही उपाय है सामान ने सर्दी, खांसी, बुखार, जुकाम, गला खराब के लक्षन होने पर होम आईसोलेशन सामान ने लक्षन पर डॉक्टर की सलाह से रोग पर तत्काल काबू पाया जा सकता है लक्षनों के गंभीर या लंबी अवधी होने की स्थिती में अस्पताल में भरती होने की सलाह बच्चों, बुज़र्गों और गर्वती महिलाओं पर विशेश ध्यान डाइबिटीज, कैंसर, व्रदै रोग और गंभीर बीमारियों के रोगियों को सतर्क रहने की सलाह अलर्ट हो चुकी हैं, वहीं लोगों को इसे लेकर जागरूप करने की अच्छी खासी जरुवत है क्योंकि संक्रमन की कड़ी को तोड़ने के लिए लोगों को एक बार फिर से कोविट गाइडलाइन्स की पालना करनी होगी भले ही कोविट का असर ज्यादा हो या कम लेकिन सचेत रहने में कोई नुकसान नहीं है तो फिर क्यों न सावधानी के साथ फिर से कोविट नियमों को अपनाया जाए न्यूजेटीन राधिस्थान के लिए जैपुर से महीश दाधीच की रिपोर्ट